हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फर्ता क्लासेस में। तो गाइस हम बात करेंगे जीव विज्ञान के बारे में, biology के बारे में। हमने part first, second and third complete कर लिया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से। आज जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे सेट फोर्थ के बारे में, फोर्थ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो आपकी आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा जिससे कि आपको इस वीडियो से फायदा मिल सके। तो गाइस चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, आज का फर्स्ट है, इंसुलिन की खोज किसने की? इंसुलिन की खोज के बारे में बात की गई है, किसके द्वारा की गई है? वेटिंग एवं वेस्ट के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। वेटिंग एवं वेस्ट के द्वारा की गई है इंसुलिन की खोज। अगला क्वेश्चन है, यीस्ट एक है, क्या है? यीस्ट क्या है? कवक है, केरोल है, आंत या सोडियम है? तो यीस्ट की बात की गई है, क्या एक कवक है, एक फंजाई है, फफूंद है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके गाइस, जितने भी क्वेश्चन है आपकी प्रीवियस एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं और आपकी आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे वो रेलवे किसी भी एग्जाम हो, जो वर्तमान में आने वाली जो आने वाली एग्जाम है फरवरी के अंदर, जैसे एनटीपीसी हो गया, group d हो गया, उस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन देखिए, पित्त का पीएच मान कितना होता है? पित्त की बात की गई है, उसका पीएच मान कितना होता है? पीएच मान के बारे में आपको पता होगा, स्केल होती है जीरो से सात और सात से चौदह, अम्ल जीरो से सात तक और सात से चौदह चार। तो पीएच मान के बारे में पूछा गया है पित्त का, तो वो होता है सात दशमलव सात। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, कोशिका शब्द का निर्माण किसने किया? कोशिका शब्द का जो निर्माण किया गया था वो रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगले क्वेश्चन देखिए, फूल गोभी का खाने योग्य भाग है। फूल गोभी की सब्जी आप सब लोगों ने खाई होगी, तो फूल गोभी का खाने वाला जो भाग होता है वो कौन सा होता है? तो गाइस वो होता है पुष्पक्रम। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। यही भाग है जो हम क्या करते हैं, खाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हैजा के रोगाणु रोगाणुओं की खोज किसने की थी? डिजीज के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, तो हैजा के रोगाणुओं की खोज किसने की थी? तो गाइस ये की गई थी रॉबर्ट कोच के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। गाइस मैंने आपको बताया था कि विटामिन के ऊपर ठीक है, और जितनी भी बीमारियां हैं इन दोनों टॉपिक के ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊंगा जो आपकी आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे और एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाएंगे। ओके, साथ ही साथ गाइज अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और जो बेल आइकन का जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, आप कमेंट कर कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो टेलीग्राम पर एक चैनल हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहां पे आपको सभी प्रकार की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है आहार नाल से आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है कौन सा है? तो गाइस वो है माल्टोज। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, दूध में आई जाने वाली शर्करा, दूध में आई नहीं दूध में पाई जाने वाली, यहां पे होगा पाई जाने वाली, दूध में पाई जाने वाली शर्करा है कौन सी है? तो वो है लैक्टोज। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, डीएनए की खोज किसने की थी? जितने भी खोज हुई है उनको अच्छे से याद कर ले क्योंकि एग्जाम के अंदर एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, अगर मैं बात करूं डीएनए की खोज के बारे में तो डीएनए की जो खोज की गई थी वो वाटसन एवं क्रिक इन दोनों के द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, गुणसूत्र की खोज किसने की थी? गाइस जितने भी क्वेश्चन आपको आपको करवा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है, और आपकी आने वाली एग्जाम के अंदर डेफिनेटली पूछे जाएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और जितने भी वीडियो हैं या biology के पांच सौ क्वेश्चन होंगे उनको आप अच्छे से देखें जिससे कि आपको एग्जाम के अंदर मदद मिल सके। तो गुणसूत्र की खोज की बात की गई है तो की गई थी किसके द्वारा? वाल्डेयर के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, मधुमेह रोग होता है, मधुमेह रोग की बात की गई है तो क्या होता है? मधुमेह रोग की मैं बात करूंगा तो इंसुलिन की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगर मधुमेह की मैं बात करूंगा कंफ्यूज मत होना, यही होता है कौन सा? डायबिटीज वाला, ठीक है, इंसुलिन की कमी से। अगला है कि पौधे नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। जो पौधे होते हैं वो नाइट्रोजन कहां से ग्रहण करते हैं, किस प्रकार से ग्रहण करते हैं?
तो वो करते हैं नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है टीनिया सोलियम परजीवी के रूप में रहता है। टीनिया सोलियम परजीवी के रूप में रहता है, कहां में, कहां पे रहता है? तो गाइस ये रहता है हमारी आंत में। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी है? मनुष्य की बात की गई है, मनुष्य के अंदर गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो होती है छियालीस। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, उस विटामिन का नाम जो मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है, कौन सा विटामिन है? वो है विटामिन सी, जो मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। विटामिन सी कहां से मिलता है? मिलता है खट्टे पदार्थों से, तो खट्टे होते हैं उनसे मिलता है। अगला क्वेश्चन कि मनुष्य की लार में पाया जाने वाला एंजाइम है। जो हमारी लार होती है उसके अंदर कौन सा एंजाइम पाया जाता है? वो होता है एमिलेस। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का, जो हमारी लार में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, हल्दी में पीला रंग का कारण है। हल्दी आपने देखी होगी, हल्दी का जो पीला रंग होता है वो किस कारण से होता है? वो होता है कुरकुमीन से कारण, कुरकुमीन के कारण से होता है। तो ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप कमेंट करेंगे मिर्च के बारे में, जो लाल मिर्च होती है उसका लाल रंग किस वजह से होता है, किस कारण से होता है, कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन है, विटामिन बी की कमी से होता है। विटामिन बी की कमी से क्या होता है गाइस? जब विटामिन बी की कमी हमारे शरीर में हो जाती है तो होती है बेरी बेरी रोग। अगला क्वेश्चन देखिए, सब्जियों से प्राप्त होने वाला विटामिन है जो हमें कहां से प्राप्त होता है? वेजिटेबल से, सब्जियों से प्राप्त होता है। उस विटामिन का क्या नाम है? उस विटामिन की अगर मैं बात करूंगा तो वह है vitamin D. Option number B क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, कुपोषण होता है। कुपोषण होता है वो किस वजह से होता है उसके बारे में पूछा गया है। तो जो कुपोषण होता है गाइस वो होता है प्रोटीन की कमी से। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, जिस व्यक्ति के अंदर प्रोटीन की कमी होगी मींस कि वो क्या होगा, कुपोषण हो जाएगा, कुपोषण का शिकार हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो गाइस ये किया गया था सी एन बर्नार्ड ने, सी एन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? ब्लड प्रेशर की अगर मैं बात करूंगा, उसका जो नियंत्रण करता है वो करता है अधिवृक्क। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, हृदय की धड़कन में लगभग कितना समय लगता है? कितना समय लगता है? तो गाइस वो लगता है जीरो दशमलव आठ सेकंड का समय। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, एक सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? ब्लड ग्रुप की बात की गई है, ठीक है। ब्लड ग्रुप के भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो वीडियो भी आपको जल्दी मिलेगा। इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूंगा कि एक सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है, तो उसका नाम है ओ। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? हीमोग्लोबिन के बारे में आपने सुना होगा, उसका क्या कार्य होता है? ऑक्सीजन ले जाना। हमारे शरीर के अंदर जो हमारी पूरी बॉडी होती है उसके अंदर जो ऑक्सीजन ले जाता है वो कार्य कौन करता है? हीमोग्लोबिन। अगला है, दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? जो दांत होते हैं उसके अध्ययन को क्या कहा जाता है? ओडोंटोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज ना हो, यहाँ पे डेंटिस्ट भी दे रखा है, अगर आप डेंटिस्ट पे ऐसे करोगे तो एग्जाम में करेगा ऐसे, ठीक है। अध्ययन के बारे में पूछा गया तो होगा ओडोंटोलॉजी। डेंटिस्ट क्या होता है, हम तो वो तो क्या करें वहां पे जाके चेकअप करवाते हैं, वो तो करता है अपना। अगले क्वेश्चन देखिए, सपाट अस्थियां कहां होती है? ये होती है खोपड़ी में। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इसका। अगला क्वेश्चन देखिए, महारंध्र जो एक द्वारक है कहां होता है? यह होता है हमारे कपाल में। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, कान की कितनी हड्डियां होती है? जो हमारा कान होता है, जो हमारा ईयर होता है, ठीक है, इसके अंदर कितनी हड्डियां होती है? छह हड्डियां होती है। तो ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, दांत और हड्डियां किससे मजबूत होती है?
जो हमारे दांत होते हैं, जो हमारी हड्डियां होती है, वो मजबूत होती है किस वजह से? अमोनिया से, सोडियम से, कैल्शियम से या तीनों से? तो होती है वो सोडियम की वजह से। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, कौन सा भाग हाथी के गज दांत के रूप में बदलता है? तो गाइस वो है द्वितीय कृतनक। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, द्वितीय कृतंक। अगला है, आनुवांशिकता शब्द किसने गढ़ा था? आनुवांशिकता जो शब्द सबसे पहले गढ़ा गया था वो किसके द्वारा किया गया था? तो ये था बेटसन के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला है, नर मच्छर अपना भोजन कहां से ग्रहण करते हैं? मादा मच्छर के बारे में आपको पता है, ठीक है। मादा मच्छर जो अपना भोजन है वो कहां से ग्रहण करते हैं? हमारा खून पी के, ठीक है। नर मच्छर की बात की जाए तो नर मच्छर करता है पौधे के रस से। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला की पहली क्लोनित भेड़ का क्या नाम था? ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, आपने स्कूल से जब आप बच्चे थे तब से पढ़ रहे हैं क्लोनित भेड़, क्लोनित भेड़ के बारे में। तो गाइज वो थी डोली भेड़, इसका नाम था। ऑप्शन नंबर ए सपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि गुणसूत्रों में क्या होता है? गुणसूत्र की बात की गई है तो 46 होते हैं टोटल, ठीक है। तो गुणसूत्रों में क्या होता है? गुणसूत्रों के अंदर डीएनए और प्रोटीन दोनों होते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, क्रोमोसोम जिसको बोलते हैं गुणसूत्र। तो गाइस ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी प्रीवियस एग्जाम के अंदर पूछे गए थे और आपकी आने वाली एग्जाम के अंदर डेफिनेटली पूछे जाएंगे। ओके, आई होप कि गाइस आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे इस चैनल पे, हमारा जो चैनल है उसके उसके ऊपर आप फर्स्ट बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और जो बेल आइकन का बटन है उसको जरूर दबा लें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एंड धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.